अगत करता हूँ अपने यूट्यूब चनल पर बेहत सीजन 3 आप लोगों के बीच में पता ही चल गया होगा कि 16 दिसंबर से सीजन 3 आ रहा है इसका फिरमो आप लोगों के बीच में बहुत जल्दी आने वाला है इस्टोरी और इस्टारकाश्ट की बात करता हूँ इसमें कौ कौन नजर आने वाले हैं और इस्टोरी क्या होने वाली है आखर बेहत सीजन 3 की बेहत सीजन 2 जो कि कहीं न कहीं ये सीरियल कंप्लीट नहीं हुआ लोगडाउन के बज़े से थोड़ी सी प्रोब्लम होगी थी बेहत सीजन 2 में आपको पता देता हूँ कि जिस तरीका से बे इतने ही सीजन 2 बंद कर दिया था जिसमें कि जन्नीफर विगेट और सिवेन नारंग का रोमान्स अभी बाकी था दोनों स्टार कास्ट की बात की जाएं तो काफी अच्छे नजर आ रहे थे क्योंकि रूद्र का किरदार निवा रहे थे सिवेन सिवेन जो कि काफी अच्छ कि सीजन 3 का आफर मिला था दो लेकिन बात करती हैं तो दोनों स्टारों के वापसी हो रहे सथा सथ में सिवेन कि क्योंकि क्योंकि जन्निफर की पहले ही चोई सिवेन है हाला कि कुसल टंडन से भी संपर्क किया गया था बेहत सीजन 3 के लिए लेकिन अभी तक कुसल टंडन ने इस चीज को पैंडिंग में ही बरकरार रखा है उनकी हाँ भी है और ना भी है लेकिन सिवेण नारंग ने हाँ कर दी है बेहत सीजन 3 के लिए क्योंकि जन्नीफर विगेट एक ऐसी ही एक्टर्स हैं जो कि हर कोई उनके साथ में काम करना चाहता है और कहीं न कहीं जन्नीफर को जिस तरीका से एक टेलिवीजन में पहचान मिली है टेलिवीजन की काफी बड़ी अभीनित्री उमर से किनी जाती है क्योंकि काफी मोटी फीस वसुलती है जन्नीफर जो कि बेहत सीजन 3 के लिए उनको काफी अच्छी मोटी रेकम वसुलेगी और कहीं न कहीं जन्नीफर की बात की जाए तो जन्नीफर विकेट को बिग बॉस चौदय का ओफर भी मिलाता लेकिन उन्होंने लेने से इंकार कर दि कुछ लोगों का कहना कि बेहत सीजन 2 की कहानी कंप्लीट होने के बाद ही सीजन 3 आता लेकिन आप क्या सकते हैं क्योंकि साथ हो भी सकता कि 16 दिसंबर से पहले बेहत सीजन 2 की कहानी भी कंप्लीट करा दी जाए अगर ऐसा होता है तो कहीं ना कहीं यह काफी दिल्चस हो बेहत सीजन 3 के लिए मैं आपको स्टारकास्ट की बात कर लेता हूं तो सिवेन अपने मुखे भूमी का में नजराएंगी जो कि जन्नीफर यान माया के सामने पूरी अपना उसी अंदाज में नजरा पाएंगे माया जो कि कहीं न कहीं अपने डायलोगन के लिए फहमस है अ आज इस सौधरी के सहपाटिकल अकार यानि सिवेन नारंग सिवेन नारंग अपनी पूरानी भूमी का में नजराएंगे कहीं न कहीं सिवेन की अगर रोमान की बात की जाए तो वह काफे अच्छे रोमांटिक इंसान है और हर कोई उनके साथ में काम करने को लेकर काफे एक नहीं जाते हैं जो कि लोग कहीं न कहीं इनकी जोड़ी को काफी पसंद भी करते हैं प्लेज इस वीडियो को लाइक कीजिए बेहत्त्री के बारे में पूरी जानकारी दूंगा और इस चैनल को सस्क्राइब कीजिए थैंक यू सो मुज गाइज लवी ओ झाल